हाँ जी बच्चों, तो सबको राम राम आपको आपकी अनु मैम की तरफ से। हमने अपने लास्ट वीडियो में जो वन शॉट हमने दिया था आपको, उसमें हमने कंटी सॉरी लिमिट के बारे में डिस्कशन की थी। अभी क्या है कि लिमिट हो गया, हो गया, अभी डेरिवेटिव हमें करना है। डेरिवेटिव में क्या करना है, कैसे करना है, ये जो भूत सवार हुआ लोगों के, मैम डेरिवेटिव क्या है, कैसे है, तो ये सब ना बस दिखावे हैं, दिखावे होते हैं ना डर बनाने के, वो हैं डेरिवेटिव के। पर डेरिवेटिव है सुंदर, अच्छी चीज़ें हैं। जैसे कि डेरिवेटिव में पढ़ना क्या है मैम, इसने खौफ क्यों बना रखा है लोगों के, मतलब हमारे बच्चों के ऊपर, हमारे ऊपर। देखते हैं डेरिवेटिव क्या है। तो हमारा जो टॉपिक रहने वाला है, टॉपिक का नाम भी नहीं लिखा हमने, हम लिख देते हैं अभी, डर, डेरिवेटिव मतलब डर। डेरिवेटिव बच्चा हमने क्या बोला, F x is a real valued function, y is equal to fx. Its derivative, its derivative at x is equal to a पे क्या होगा, f dash a limit h tends to 0 f a minus h minus f a upon h। ये होता है, क्या होता है, ये होता है, बट ये होता नहीं है बच्चा, ठीक है, सॉरी यहाँ पे प्लस होगा, ये होता नहीं है। अब ये क्यों नहीं होता है इसको बाद में डिस्कस करेंगे, पर अभी किसी फंक्शन का डेरिवेटिव क्या होता है किसी पॉइंट पे, ये होता है। क्लियर है यहाँ तक? अब मैम क्या फंक्शन दिखता है ऐसा ही है। अच्छा, रिप्रेजेंटेशन इसका अलग हो जाता है, क्या इसका रिप्रेजेंटेशन थोड़ा अलग हो जाता है। देखिए क्या होता है इसका रिप्रेजेंटेशन, कैसे कैसे कहाँ कहाँ दिखता है बच्चा। ये न्यू न्यू टॉपिक है आपके इलेवेंथ में, थोड़ा सा टाइम लेता है, समझ में थोड़ा धीरे आता है, पर समझना बहुत जरूरी है। डेरिवेटिव भाई बाप है, लिमिट एंड डेरिवेटिव ना सारे कैलकुलस का बाप कहा जाता है, यहीं से स्टार्ट होती है कैलकुलस, ठीक है। और अगर ये समझ में नहीं आया तो आगे जाके तो आपको क्या ही होने वाला है ट्वेल्थ में, तो आप ये अच्छे पे जान सकते हो। तो देखते हैं क्या है रिप्रेजेंटेशन, क्या होता है इसका। या तो ऐसे लिखा होगा, कहीं ऐसे लिखा होगा, एफ डैश एक्स लिखा होगा, ठीक है, कहीं ऐसे लिखा होगा डी बाई डी एक्स, एफ़ एक्स लिखा होगा, कहीं ऐसे लिखा होगा d by d x, d y by d x लिखा होगा, और कहीं पे ऐसे डायरेक्ट वाई डैश लिखा होगा। क्या लिखा होगा? वाई डैश, वाई डैश लिखा होगा। समझ ही नहीं आ रहा है क्या है, देख रहे हैं आप। चलिए, पर कभी कभी ऐसे होता है, देखिए क्या कोई पूछे कि at x is equal to a पे डेरिवेटिव क्या होता है फंक्शन का, x is equal to a और d y upon, sorry, d upon d x f x किस पे, x is equal to a, और d y upon d x at x is equal to a और d upon d x हो चुका है वाई डैश किस पे, x is equal to a पे। बट मोस्ट प्रोबेबली यूज कौन सा करते हैं हम, ये वाला f dash x d y upon d x, सबसे ज्यादा ये यूज होता है, और सबसे ज्यादा क्या यूज होता है, ये वाला यूज होता है। ठीक है, अब ये जो दिख रहा है ना बच्चा कि किसी रियल वैल्यूड, अच्छा रियल वैल्यूड फंक्शन क्या होता है, अगर आप एक्स रख रहे हैं ना तो आपको रियल नंबर मिल रहा है। अगर ये रियल वैल्यूड फंक्शन है, ठीक है, और इसका डेरिवेटिव ये दिख तो रहा है पर ये होता नहीं है। होता क्या है, लेट्स से कि लिमिट की बात कर रहे हैं, यहाँ पे लिमिट तो आ ही गया है कहीं ना कहीं से, तो हम कह सकते हैं क्या, at x is equal to a पे, ठीक है, हमारा जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, f a, f a limit x tends to a f x minus f a upon x minus a होता है। ये एग्जैक्ट फॉर्म होता है, रियल फॉर्म होता है। बट जब भी डेरिवेटिव की बात आएगी बच्चा, याद रखिएगा लिमिट इसकी एग्जिस्ट कर रही होगी पहले से ही, लिमिट इसकी एग्जिस्ट कर रही होगी पहले से ही। और याद रखिएगा लिमिट किसी फंक्शन का निकालते हैं, डेरिवेटिव किसी एक्सप्रेशन का निकालते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं जब भी लिमिट एग्जिस्ट करेगी तो आप हमें बताइए कि लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल होगा, लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल होगा राइट हैंड लिमिट के। ऑब्वियस सी बात है, होगा ही होगा। जब लेफ्ट हैंड लिमिट को लिखने की बारी आती है तो कैसे लिखते हैं, याद है कुछ, a negative f x minus f a upon a x minus h, x minus a. Right hand limit को लिखने का क्या रिप्रेजेंटेशन होता है, x a positive f x minus f a upon x plus a.
Minus a sorry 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 x minus a. अब जैसे ही साइन हटाते हैं बच्चा, लिमिट ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है ना इसकी, कर रही है कि नहीं कर रही है? चलिए क्या, तो h tends to zero f a minus h minus f a upon क्या हो जाएगा, h a minus h a minus h minus a. इधर क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f a plus h minus f a upon a plus h minus eight. ये तो समझ में आ ही रहा है मैम, इसमें क्या है? तो बच्चा ये एग्जैक्ट फॉर्म है, उसको वो क्यों लिखा गया ये बता रहे हैं आप लोग को। देखिए क्या हो जाएगा, a minus h minus f a upon minus h, limit h tends to zero f a plus h minus f a upon h. इसी चीज को हमने इसी चीज को लिख दिया ये चीज। तो अब हम डायरेक्टली जब भी इक्वल हो गया तो हम लिख सकते हैं क्या यहाँ पे, limit x tends to a f x minus f a upon x minus a. हमने वही तो लिखा है, इसके जगह आप ये भी लिख सकते हैं, पर हमने यही क्यों लिया, ये हम ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन में समझाएँगे कि हमने प्लस वाला ही क्यों लिया। तो हमने क्या बोला, इफ, अब ये डेरिवेटिव है तो लेफ्ट वाले को लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बोलेंगे, left hand derivative right hand derivative के इक्वल हो जाए तो बोलेंगे क्या, then function is differentiable at that point. Clear है? क्लियर है यहाँ तक? अब मैम पढ़ते क्यों है मैम, क्यों मतलब हम इसको ये चीज क्यों लेते हैं मैम, ये है क्या एग्जैक्टली? तो इसका ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन कराते हैं। तो पहली बात ये कि कोई रियल वैल्यूड फंक्शन है, उसका डेरिवेटिव किसी पॉइंट पे क्या होता है, उसका डेरिवेटिव किसी पॉइंट पे होता है क्या, limit h tends to zero f a plus h minus f a upon h होता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसका ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन क्या होता है। देखिए कहाँ गया, चलिए आ जाइए, ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ डेरिवेटिव क्या होता है, चलिए फटाफट एक ग्राफ बनाते हैं। उस ग्राफ पे एक कर्व बनाते हैं और ये रहा हमारा कर्व। अब हमने उस ग्राफ पे दो पॉइंट मार्क किए। वो पॉइंट हमने एक लिया है क्या, x is equal to A पे हमारा फंक्शन जो होगा वो क्या देगा, एफ ए देगा। ठीक है भाई, y equal to F x है। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं क्या, ए पे क्या मिला हमें, एफ ए मिला। अब हमने दूसरा पॉइंट लिया है क्या, x is equal to A plus H लिया है। ठीक है, एच डिस्टेंस है, तो हमें इस पे क्या मिलने वाला है, आ, x is equal to A plus H पे क्या मिलने वाला है, F A plus H function की वैल्यू मिलने वाली है, और ये हमारा जाने वाला है क्या, एफ ए प्लस एच। अब यहाँ से हम पास करा रहे हैं एक लाइन। लाइन देखिए कितनी बेहतरीन सुंदर सी लाइन होगी, ठीक है, जो टेंजेंट होगी ये। क्लियर यहाँ तक? चलिए अब क्या है बच्चा, स्लोप ऑफ ए बी क्या होगा। हमने इसको ए बोला है और इसे क्या बोला है हमने, बी बोला है। ठीक है, अब आपको पता है स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है, I know सबको पता है, सब तेज है, मैं मैम हमने अभी भी पढ़ा है। स्लोप ऑफ ए बी, भाई स्लोप ऑफ ए बी क्या होता है, दो पॉइंट पे जाता है तो, ठीक है, y माइनस वाई वन या y two minus y one upon x two minus x one कर लीजिए। ठीक है, F A plus H minus F A upon A plus H minus A, क्या हो जाएगा, F A plus H minus F A upon H. Clear यहां तक? अब हम क्या करने वाले हैं, इस बी पॉइंट को खिसकाते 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 ए के पास लेकर आने वाले, जब तक जब तक एक्स एच की वैल्यू लगभग जीरो के बराबर ना हो जाए। मतलब हम इतने पास ला देंगे कि बी ए पे नजर आएगा और एच लगभग लगभग जीरो हो जाएगा। हमने क्या बोला, बी पॉइंट को खिसका के यहां से यहां पे लाएंगे लगभग लगभग, और क्या बोलने वाले हैं हम, जैसे कि बताते हैं, एक मिनट, हमने क्या बोला, अब हम बी पॉइंट को खिसका के यहां लाने वाले हैं और क्या बोलने वाले हैं, लगभग लगभग ये दोनों पॉइंट जो है वो एक ही पे आ जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे x की वैल्यू क्या है, a प्लस एच, बच h लगभग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अभी तो यहां से यहां तक h था, अब h लगभग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं क्या कि ये जो है जैसे ही लगभग h जीरो के बराबर होगा, बी ए के ए के ऊपर बैठा हुआ नजर आएगा, तो हम क्या कहेंगे, a plus H minus F upon H.
क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? अब हमें इससे ये क्या है हमारा? ये हमारा स्लोप ऑफ टेंजेंट है। क्या है? स्लोप ऑफ टेंजेंट है एट द कर्व। क्या है? ये हमारा स्लोप ऑफ टेंजेंट है और स्लोप ऑफ जो कर्व है एट एट द कर्व, एक काम करते हैं, slope of tangent at the curve at x is equal to a पे, तो हमें क्या मिलता है? हमें क्या मिलता है? स्लोप ऑफ टेंजेंट हमें क्या मिलता है? डेरिवेटिव मिलता है। क्या मिलता है? डेरिवेटिव मिलता है। Derivative of function f x at x equal to a. हमें क्या मिलता है? डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन मिलता है। एक मिनट बच्चा, प्यास लगी है बहुत जोर से हमें। ठीक है, अब बात करते हैं क्या, आ, हमें एक जो स्लोप है हमें क्या देता है? किसी फंक्शन का टेंजेंट देता है, सॉरी कोई टेंजेंट का जो स्लोप है हमें क्या देता है? फंक्शन का डेरिवेटिव देता है। क्या देता है? डेरिवेटिव देता है। कोई डाउट यहाँ तक? समझ में आ रहा है यहाँ तक? हम्म, ठीक है। या फिर अगर हम बात करें डेरिवेटिव क्या देता है? Gives derivative gives gives slope of tangent to the curve at x is equal to a. Clear है? क्लियर है यहाँ तक? यस, क्लियर है। चलिए अब इस डेरिवेटिव क्या बोल सकते हैं हम? इस डेरिवेटिव को बोल सकते हैं हम एफ डैश एक्स बोलिए, क्योंकि हमें डेरिवेटिव मिल रहा है, या फिर या फिर d y upon d x बोलिए at x equal to a. इसका मतलब क्या है?
ठीक है, क्या मिल रहा है हमें? स्लोप मिलता है। क्या मिलता है हमें? स्लोप मिलता है। और इसको बोलते हैं क्या हम, इसका मतलब क्या होता है? चेंज, रेट ऑफ चेंज, क्या बोलते हैं हम इसको? Rate of change in y with respect to x. यही डेरिवेटिव है, इसी का इस, इसका यही इंटरप्रिटेशन है। कोई यहाँ तक प्रॉब्लम आप लोगों को? ठीक है, तो हम क्यों निकालते हैं डी वाई डेरिवेटिव, क्यों निकालते हैं, क्या होता है, ये अभी हमारा क्लियर हो गया। अब बात करते हैं बच्चा, एक मिनट, देखिए एल्जेब्रा ऑफ डेरिवेटिव क्या होता है, बात करते हैं एल्जेब्रा ऑफ डेरिवेटिव क्या होता है। कुछ एल्जेब्रा ऑफ डेरिवेटिव इंपॉर्टेंट होता है बच्चा, वो देखते हैं क्या है। एल्जेब्रा ऑफ डेरिवेटिव क्या होता है। पहला जो एल्जेब्रा होता है बच्चा, कहता क्या है, जो पहला होता है, पहला एल्जेब्रा क्या होता है, D upon d x f x plus minus g x. अब इसको आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। क्या होता है आपका, d upon d x f dash x plus minus d upon d x g x. अगर हम बात करें क्या, अगर हम बात करें लेट एफ एक्स जो है हमारा यू है और जी एक्स क्या है हमारा वी है, तो क्या हो जाएगा डी अपॉन डी एक्स, इसमें तो रहने देते हैं, कर देते हैं, चलिए u plus minus we, तो क्या हो जाएगा d upon d x u plus minus d upon d x v. Second formula जो इंपॉर्टेंट है वो कर रहे हैं, ठीक है। देखिए प्रोडक्ट रूल, प्रोडक्ट रूल क्या होता है, ठीक है, प्रोडक्ट रूल क्या होता है, हम्म, जैसे कि हम हमने बोल दिया क्या कि एफ एक्स जी एक्स, तो क्या हो जाएगा, पहले वाले का डिफरेंशिएशन, देखिए फिर से करते हैं, दूसरे वाले को छोड़ो, पहले वाले का डिफरेंशिएशन प्लस पहले वाले को छोड़ो, दूसरे वाले का डिफरेंशिएशन, दैट मीन्स अगर हम बोले यूवी का अगर हम होल डैश करते हैं तो क्या हो जाएगा, वी को छोड़ो u v dash u dash plus u को छोड़ो वी डैश। अगर हम थर्ड की बात करते हैं बच्चा, d अपॉन डी एक्स अगर मल्टीप्लिकेशन में है, f x upon g x है, कोसेंट रूल, इसको बोलते हैं कोसेंट रूल। तो उस केस में क्या होता है, नीचे वाले को छोड़ो, पहले वाले को डिफ्रेंशिएट करो, एफ एफ एक्स। अच्छा, इसको अच्छे से समझ, इसका बहुत यूज है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इन दोनों पे ही सॉल्व होते हैं। माइनस पहले वाले को छोड़ो, d upon d x g x upon नीचे वाले का होल स्क्वायर। क्लियर? नीचे वाले कोई डिफरेंशिएशन नहीं होगा। इसी को और लिखते हैं क्या, अगर हम u अपॉन we की बात करें डैश की, तो v छोड़ो u डैश माइनस u छोड़ो v डैश अपॉन v का स्क्वायर। ये कुछ एल्जेब्रा होते हैं, ये क्या होते हैं, कुछ एल्जेब्रा होते हैं। अब बात करते हैं डेरिवेटिव में कुछ फॉर्मूले होते हैं, ठीक है, डायरेक्ट जो फॉर्मूले होते हैं क्या, जैसे कि हम बात करें क्या, पहला जो है, शायद डायरेक्ट हम फॉर्मूले की बात करते हैं, जो पहला जो है आ, वो है क्या, d upon d x x to the power n, ये क्या होता है, n x to the power n minus one. दूसरा क्या होता है, d अपॉन डी एक्स सिर्फ एक्स का डिफ्रेंसिएशन कितना होता है, वन होता है। तीसरा क्या होता है, d upon d x root x का डिफ्रेंसिएशन, इसको भी याद कर लीजिए, one by two root x होता है। अगर हम फोर्थ की बात करें, d upon d x a to the power x का क्या होता है, तो a to the power x log a होता है। फोर्थ की, फिफ्थ की बात करें हम, d upon d x e to the power x का क्या होता है, e to the power x होता है। सिक्स की बात करें हम, d अपॉन डी एक्स किसका, लॉग एक्स का क्या होता है, तो इसका वन बाई एक्स होता है। अब इधर बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक, जितना आपके इलेवेंथ में हम उतना ही डिस्कस करने वाले हैं। D अपॉन डी एक्स क्या होता है, ठीक है, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है। D upon d x cos x का क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। D upon d x tan x का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। D upon d x sec x का क्या होता है, सेक एक्स टेन एक्स होता है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? सेक एक्स टेन एक्स होता है। D upon d x cot x का क्या होता है, कोसेक स्क्वायर एक्स होता है। D upon d x cosec x का क्या होता है? Minus cosec x cot x. कोई डाउट यहाँ तक? कोई भी डाउट? चाहे इसको भी कर लीजिए, माइनस होता है, सॉरी माइनस होता है। ठीक है, ये आपके कुछ डेरिवेटिव के कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मूलेज हैं जो डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कहाँ आपको डायरेक्ट यूज करना है और कहाँ डायरेक्ट नहीं यूज करना है। जैसे ये क्वेश्चन है, अगर कुछ दिया है, ठीक है, प्रिंसिपल वैल्यू एक होता है, क्या कहते हैं, जैसे कि एक क्वेश्चन है, देखिए आपको यहाँ पे फर्स्ट प्रिंसिपल, देखिए अगर फर्स्ट प्रिंसिपल गिवन है, अगर क्या गिवन है आपको, फर्स्ट प्रिंसिपल गिवन है, तो आप फॉर्मूला लगाइए। फर्स्ट, फर्स्ट प्रिंसिपल का फॉर्मूला क्या होता है, अगर बोल रहा है कि फर्स्ट प्रिंसिपल वाले से कीजिए तो क्या होता है, F, F dash A, sorry, F dash A equal to limit h tends to zero f a plus h minus f a upon h, ये लगाइए। अदरवाइज नहीं दिया है तो आप डायरेक्ट डिफ्रेंसिएशन इसका कर सकते हैं। तो यहाँ पे नहीं दिया है तो हम दोनों से कर देते हैं यहाँ पे, ताकि आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करने में इजी होता है। डायरेक्ट क्या हो जाएगा इसका, अगर हमने बोला है क्या y equal to x square है, तो differentiate, differentiate with respect to x क्या हो जाएगा, d upon d x y और d upon d x x square, तो ये d y upon d x हो जाएगा इक्वल टू क्या होता है, अभी हमने पढ़ा है क्या होता है, d upon d x, x to the power n का क्या होता है, n, x to the power n minus one होता है, तो क्या हो जाएगा two x to the power two minus one, two x हो जाएगा। ठीक है, अगर बात करते हैं इसकी कि अगर फर्स्ट डेरिवेटिव से बोल रहा है, ठीक है, तो वो कैसे कर सकते हैं, तो अगर हम यहाँ पे x लेके चलते हैं, f dash x limit h tends to zero कितना हो जाएगा, x f x plus h minus f a, अब अच्छा ये x ही होगा, minus f x upon h, तो रखिए limit h tends to zero, function जहाँ पे जो भी फंक्शन है हमारा यहाँ पे क्या है, x प्लस एच का whole square minus x square upon h, कितना हो जाएगा, limit h tends to zero x square plus h square plus two x h minus x square upon h, तो ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, limit H tends to zero, h common ले लेंगे तो क्या बचेगा, h plus two x upon h, cut गया। अब रख दीजिए वैल्यू ज़ीरो, कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा आपका h, अगर जीरो रखते हैं तो ये कितना आ जाएगा, टू एक्स आएगा, ठीक है। आया टू एक्स, आया टू एक्स, ठीक है। अब रख देंगे एच की वैल्यू जीरो तो आ गया टू एक्स। जब तक एक पेपर में आपको मेंशन ना हो तो दिमाग ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। मेंशन है कि अगर आप फर्स्ट प्रिंसिपल से कीजिए तो आप ऐसे करेंगे, अगर मेंशन नहीं है फर्स्ट प्रिंसिपल या किससे तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ कीजिए। क्लियर यहाँ तक? चलिए कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चा। ये फर्स्ट प्रिंसिपल से है, इसको आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे। हम कुछ क्वेश्चन इसके करा देते हैं, देखते हैं कैसे क्या क्या है जिसपे हम यूज कर सकते हैं क्वेश्चन को अपने। चलिए हम सेकंड करते हैं इसका। सेकंड क्या है, y is equal to five x cube plus three x minus one और ये हो जाएगा x माइनस वन। अब ये गलती, गलती नहीं, आप कर भी सकते हैं, मल्टीप्लाई कर दिया फिर आपने इंटीग्रेट डिफ्रेंशिएट किया। हम ऐसा भी कर सकते हैं क्या कि हम यहीं पे डिफ्रेंशिएट कर दें विथ रिस्पेक्ट टू, अच्छा इसको हम थोड़ा सा रुके करते हैं। चलिए इसके पहले हम थोड़ा इजी क्वेश्चन आपको करा देते हैं। इजी क्वेश्चन क्या है इसमें, क्या है इसमें, सिर्फ फोर्थ देखिए या फर्स्ट ही देख लीजिए। फर्स्ट क्या है बच्चा, y is equal to two x minus three y one, ठीक है। जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x की बात करते हैं हम, तो ये हो जाएगा d y upon d x, ये हो जाएगा d upon d x two x minus d upon d x three by four. तो याद रखिएगा बच्चा, d अपॉन डी एक्स किसी कांस्टेंट का इंटीग्रेशन जीरो, डिफ्रेंशिएशन जीरो होता है, तो कितना आ जाएगा ये टू इंटू ये पावर वन है तो one into x to the power one minus one minus zero, तो कितना हो जाएगा two x to the power one minus one, तो कितना हो जाएगा टू, ये जीरो हो गया ना कट के, तो हो गया जीरो, ठीक है। Any, any number upon zero one होती है, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी बात करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, क्या हो जाएगा d y upon d x. अगर हम इसको यू बोल रहे हैं, इसको वी बोल रहे हैं, यू वी। अभी हमने क्या बोला था कि अगर हम इसको यू और इसको वी कह रहे हैं, यू हमारा क्या है five x is cube plus three x minus one और वी क्या है एक्स माइनस वन। अभी अभी हमने पढ़ा है कि यू वी का होल डैश क्या होता है, पहले वाले का डिफ्रेंसिएशन बाद, फिर बाद वाले को छोड़ेंगे, फिर पहले वाले छोड़ेंगे, बाद वाले का डिफ्रेंसिएशन, तो वही करना है। चलिए करते हैं, पहले वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, बाद वाले को छोड़ देंगे, x minus one d upon d x five x cube plus three x minus one. अब क्या करेंगे, पहले वाले को छोड़ेंगे और बाद वाले को करेंगे, ठीक है, क्या हो जाएगा? X माइनस वन। देखिए ये तो हमारा x माइनस वन है, जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, आपका मन है आप अलग अलग कर लो बच्चा, फाइव एक्स क्यूब कर लो plus d upon d x three x कर लो, minus d upon d x one कर लो, इधर का सेपरेट हो गया, प्लस ये ऐसे ही छोड़ देंगे थ्री एक्स माइनस वन, ठीक है। हम ये रूल लगा पाए इसलिए हम ऐसे बता रहे हैं, आप लोग मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। D upon d x x minus d upon d x one. अब देखिए क्या हो जाएगा, x माइनस वन तो छूट जाएगा, अब five into three x to the power three minus one, ठीक है, plus three into x to the power one minus one, इसका पूरे का जीरो कांस्टेंट है। सेम चीज five x cube plus three x minus one, और ये हो जाएगा क्या, इसका हो जाएगा one into x to the power one minus one. Clear है यहाँ तक? I don't, uh, मुझे नहीं लगता कि आप लोग कोई दिक्कत होगी यहाँ तक। एक्स माइनस वन ये कितना आ गया, fifteen x square plus three, ठीक है, और ये कितना आएगा इधर से, फिफ्टीन सॉरी पंद्रह, five x cube plus three x minus one, ठीक है, ये तो रहेगा ही रहेगा, और साथ में ये कितना आ गया, सिर्फ और सिर्फ वन आ गया। अब इसको सॉल्व करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अब आप कैसे सॉल्व करना चाहते हैं इसको, ये आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया, किसका आ गया आंसर, ये d y upon d x का आ गया। अब मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम होगी आप लोगों को यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या लगेगा, you upon we लगा सकते हैं क्योंकि वो ही लगने वाला है यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, कुछ ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। आ जाइए फटाफट। चलिए, आ, जैसे कि हमने ये क्वेश्चन उठाया, ठीक है। अच्छा, आ, एक मिनट बच्चा, हमने इस क्वेश्चन में बस डेरिवेटिव पूछा था, इसलिए सॉल्व कर दिया हमने, ठीक है। किसी क्वेश्चन में इसमें फर्स्ट डेरिवेटिव पूछा था, ये आप सॉल्व करेंगे। अब बात करते हैं हमने फ़र्स्ट क्वेश्चन उठाया। Y is equal to sine x cos x. थोड़ा सा सिंपल है बच्चा, ऊपर नीचे टू से डिवाइड कर लिया, मल्टीप्लाई कर लिया, तो वन बाई टू और ये two sine x cos x, और ये फॉर्मूला हो गया किसका, one by two sine two x का फॉर्मूला। भाई साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, two sine x cos x. क्या हो गया, अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x, क्या हो जाएगा, d y upon d x, one by two constant बाहर निकाल दीजिए, d upon d x sine two x कितना हो जाएगा, वन बाई टू, साइन का डिफरेंशिएशन अभी बताया कॉस एक्स, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये साइन, हम्म एक इसमें वो हो गया है साइन टू एक्स का, अभी आपको चेन रूल नहीं बताया गया बच्चा, तो ये वाला फॉर्मूला फिर थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है, क्योंकि अभी मैंने आपको चेन रूल नहीं बताया है। हम्म तो आइए डायरेक्ट यूवी से करते हैं, जैसे अभी अभी हमने किया। चेन रूल बताया तो, तो करा देते। चलिए y is equal to u v के फॉर्म में कराएँगे, दो फंक्शन है, यू वी डैश वाला, u dash v plus v u dash, sorry दोनों चीज एक ही हो गया, वी डैश यू, क्या हो जाएगा d y upon d x, पहले वाले दूसरे वाले को छोड़ेंगे, cos x d upon d x sine x plus sine x को छोड़ेंगे d upon d x cos x, क्या हो जाएगा कॉस एक्स साइन एक्स का differentiation cos x minus sine x, ठीक है, इसका होता है माइनस साइन एक्स, कितना हो जाएगा cos x square minus sine x square, तो कितना आ गया ये कॉस टू एक्स, ठीक है, कितना आ गया ये कॉस टू एक्स आंसर आ गया। ये भाई फॉर्मूला होता है कॉस टू एक्स का, पता होना चाहिए ना सबको, ये कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है। एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आ, थर्ड सॉल्व कर देते हैं। क्या हो गया? Y equal to five sec x plus four cos x. D y upon d x क्या हो गया? D upon d x five sec x plus d upon d x four cos x. कितना आ जाएगा? फाइव कांस्टेंट बाहर आ जाएगा। सेक एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? Sec x tan x plus four बाहर आ जाएगा, माइनस साइन एक्स। कितना हो गया? Five sec x tan x minus four sine x. ये है आंसर। बस इतने टाइप के क्वेश्चन हैं आपके डेरिवेटिव में, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है। बस क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, इसी की बहुत ज़्यादा नीड है आपको भी, ठीक है। आई होप आपको वीडियो बहुत समझ में आया और चीज़ें क्लियर हुई हों। बहुत छोटा टॉपिक था, बहुत हमने बड़ा बना के इसको, बहुत हैवी बना के हमने इसको पढ़ा नहीं आज तक। प्लीज़ अच्छे से पढ़िए, इस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। कोई भी डाउट हो नीचे कॉमेंट में लिखिए, हम उसको सॉल्व करेंगे। थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट वन शॉट में, जो हम लेकर आने वाले हैं जल्दी प्रोबेबिलिटी की। Thank you so much.